तर फ्रेंड्स मैं हूँ कवितार आपका स्वागत है मेरे किचन में आज मैं बनाने जारी हूँ डाल फ्राई जो की बहुत ही इजी एंट कुछ रेसिपी है तो चलिए शुरू करते हैं डाल फ्राई बनाने के लिए हमेच ये 200 ग्राम तुवर दाल धुले हुए दो प्याज बारिक कटे हुए दो टमाटर बारिक कटे हुए एक चौथाई चम्मच हींग दो सूखे मिर्च जीरा दो छोटे चम्मच हल्दी पाउडर दो छोटे चम्मच अद्रक लहसन का पेस्ट एक चोटा चम्मच नमक स्वादन उसार तेल दो बड़े चम्मच और धनिय पत्ता गार्णिश के लिए सबसे पहले हम वाश के हुए दाल को प्रेशर कुकर में डालेंगे अब हम उसमें डालेंगे दो ग्लास पानी एक छोटा चमच हल्दी पाउडर एक छोटा चमच नमक और कुकर का ढखन बंद करके हम उसे चार या पांच विसर लाने तक गैस पे बॉयल करेंगे दाल को फ्राई करने के लिए सबसे पहले हम गैस अन करेंगे और इस पे कडाही चड़ाएंगे कडाही के गरम होते ही हम उसमें डालेंगे दो बड़े चमच तेल और थोड़ी देर तेल को गरम होने देंगे ये देखिए अब ये तेल गरम हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे सुखे लाल मिर्च जीरा हेंग और उसे थोड़ी दिर भुनेंगे यह देखिए अब जीरा लाल मिछ पक गए हैं अब हम इसमें डालेंगे बारी कटा हुआ प्याज को थोड़ी दर तक लो फ्राइ गरेंगे यह देखिए अब यह देखेंए यह तोड़ी और देर बून गये हैं ब्राउन हो चुके हैं अब हम इस इसमें डालेगे अद्रक लाशन का पेस्ट अधरक लेसन का पेस्ट डालने के बाद हम उसे थुड़ी और दीर भूनेंगे ताकि अधरक लेसन का कच्छा टेस्ट निकले अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पौडर याद रखे दाल को उबालते समय भी हमने हल्दी पाउडर रियूज किया था इसलिए अभी सिर्फ कलर के लिए उज़ करेंगे ये देखे अब हल्दी भी थोड़ी पक चुकी है अब हम इसमें डालेंगे बारी कटा हुआ टमाटर अब टमाटर को हम थोड़ी देर पकाएंगे जब तक कि वो थोड़ा सॉफ्ट न हो जाए ये देखे अभी टमाटर पक चुके हैं और प्याज भी भुन गया है अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक याद रखे दाल को बोईल करते समय हमने नमक यूज किया था उसे ध्यान में रखते हुए हम यहां थोड़ा कम नमक डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे अब हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा धनियापत्ता हम यहां यूज करेंगे अब थोड़ा सा कार्निशिंग में यह देखे अब हम इसमें डालेंगे उबला हुआ दाल डाल अगर ज़्यादा थिक लगे तो आप उसमें पानी भी आट कर सकते हैं उसकी थिकनेस कम करने के लिए ये देखिए, अब हमने इससे मिक्स करके उबलने के लिए छोड़ दिया है अब ये डाल अच्छी तरह उबल चुके हैं अब हम ग्यास को बंद कर देंगे अब हम इससे सर्विं बाउल में सर्फ करेंगे और थोड़ा सा धन्यापता से गार्निश करके करमा गरम प्लेन स्टीम राइस या जीरा राइस के साथ सर्फ करें